हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। टीवी सीरियल Anupama के लेटेस्ट एपिसोड की जानकारी लेकर मैं आप सबके सामने आया हूं। तो चलिए शुरू करते हैं कि क्या कुछ होने जा रहा है इस टीवी सीरियल में। दोस्तों, टीवी सीरियल Anupama में अब Anuj और Anupama की जोड़ी का द एंड होने जा रहा है, क्योंकि Anuj कपाड़िया को लगता है कि Anupama अपने पहले के प्यार को नहीं भुला पाई है और ख़ास करके उसके लिए अभी भी प्रायोरिटी पर उसका पहला पति और उसके बच्चे हैं। और इसी बात को लेकर Anuj अपनी भड़ास Anupama के सामने निकालेगा। क्या रिएक्शन रहेगा Anupama का, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात होगी जिसे मैं आगे आपको बताऊंगा। हुआ क्या है पहले वो जान लेते हैं। Anuj कपाड़िया Anupama से कहता है कि शायद उसने एक बहुत बड़ी गलती की है, क्योंकि जिस रिश्ते में, यानी कि जिस रिलेशनशिप में Anupama 26 साल तक रही, उस रिश्ते को Anupama कभी भूल नहीं सकती है। और यहाँ पर एक बात मैं आपको बता दूं कि Anuj का दिमाग इसलिए भी ख़राब हुआ था क्योंकि छोटी ने शिकायत लगा दी थी कि Anupama परी को और किंजल को ज़्यादा प्रायोरिटी भी देती है। यही एक वजह थी कि Anupama के लिए Anuj के मन में एक शक पैदा हो गया। Anuj कपाड़िया सबके सामने कहता है, यानी पूरे परिवार के सामने वो बोलता है कि शायद तुमने मेरे प्यार को ग्रांटेड ले लिया। और दोस्तों यही नहीं, इसके अलावा वो कहेगा कि 26 साल तक मैंने इंतज़ार किया और तुम्हें ये लगा कि Anuj अब जाएगा तो कहाँ जाएगा। मुझे माफ़ करना अनु, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें कपाड़िया परिवार से ज़्यादा शाह परिवार की ज़्यादा है। Anuj कपाड़िया कहेगा ये तो हो भी रहा है और ऐसा हो भी सकता है। वनराज से तुमने शादी की थी, वो तुम्हारा पहला प्यार है। यानी कि दोस्तों Anuj के मन में अब फिर से वही सारी बातें रिपीट हो रही हैं कि किस तरीके से Anupama एक तरह से कहीं Anuj को धोखा तो नहीं दे रही है। Anuj कहेगा तुम्हारे 3 बच्चे हैं, तुम्हें उनका साथ ज़्यादा पसंद है और मुझे ऐसा अब लगने लगा है कि तुम इस घर में किसी मजबूरी से रह रही हो, क्योंकि तुम यहाँ हो तो तुम्हारा मन और तुम्हारा दिमाग शाह हाउस में जाकर बसता है। Anuj दोस्तों अपने सारे मन की भड़ास Anupama के सामने निकाल देगा, जिसके बाद Anupama जो कहेगी वो सबको शॉक कर देगा। वो सीधे Anuj कपाड़िया के साथ अपना रिश्ता खत्म करने का ऐलान कर देगी। दोस्तों Anupama का जो जवाब है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जिसमें कि Anupama साफ तौर पर कहती है कि Anuj शायद इस रिश्ते में घुट घुट कर जी रहा है, इसीलिए वो ये शादी तोड़ रही है। और Anupama यहाँ पर अपने पति की जो फ़ोन कवर पर फोटो है उसे निकाल कर उससे अपनी तस्वीर फाड़ कर अलग कर देती है, ऐसा जैसे कि शायद उसने इसी पल का इंतज़ार किया था, दोनों अलग हो जाएं। यही हो रहा है दोस्तों और यही हो चुका है। Anuj हालांकि Anupama को रोकने की कोशिश तो करता है, लेकिन अब Anupama सुनेगी नहीं, क्योंकि Anupama को यहाँ पर अब काफ़ी हर्ट हो गया है Anuj की बातों को सुनकर, क्योंकि Anuj ने भी दोस्तों काफ़ी जलील किया है Anupama को। ऐसे में दोस्तों Anupama जाते जाते बोल देगी कि मैं आपको अपने और खुद से जुड़े हर रिश्ते से आज़ाद कर देती हूँ कपाड़िया जी।
यानी कि आप देखिए किस तरीके से Anupama भी सीधे सीधे अब इस रिश्ते को तोड़ देती है। जाते वक्त दोनों ही अपने अभी तक के जो रिश्ते थे उसको याद करेंगे। ऐसा दोस्तों आप अब समझ सकते हैं कि पूरा का पूरा जो सीन है वो अब दोनों के रिश्ते को ख़त्म कर चुका है। ऐसे में दोनों की नई पारियां शुरू हो सकती हैं और दोनों के जीवन में कौन क्या नया रंग लेकर आता है, ये सबसे बड़ी समझने वाली बात। हालांकि दोस्तों इस रिश्ते के खत्म होने को लेकर सोशल मीडिया पर भी काफ़ी ट्रेंडिंग हो रहा है, जिसमें कि Anuj और Anupama का रिश्ता जो खत्म हुआ है उसे लेकर कई सारे लोगों की बातें सामने आई है। कुछ लोग Anuj कपाड़िया को सपोर्ट कर रहे हैं तो दोस्तों कुछ लोग Anuj कपाड़िया के बारे में ये कह रहे हैं कि शायद उसने Anupama से शादी करके एक बहुत बड़ी बेवकूफ़ी की थी। दोस्तों सोशल मीडिया एक्स पर हैशटैग Anupama ट्रेंड कर रहा है, जिसमें कई यूजर्स ने अलग-अलग बातें लिखी है। एक में लिखा है कि आखिर चापलूस शाह ने अपना असली चेहरा दिखा दिया, माँ बनना कैसे छोड़ दो सिर्फ खून के रिश्तों पर लागू होता है। दोस्तों एक फैन ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा है कि Anuj का Anupama को नहीं रोकना बेस्ट फैसला था, क्योंकि वो इस रिश्ते को खत्म करने के लिए ही बहुत ज़्यादा जल्दी कर रही थी, यानी कि बहुत ज़्यादा जल्दी में थी। सिर्फ एक झगड़ा और उसे जाना था। वहीं एक और यूजर लिखता है कि मुझे बहुत खुशी है कि Anuj खड़ा रहा, वो गिड़गिड़ाया भी नहीं और ना ही उसे कोई सिंड्रेला मोमेंट आया। वो चाहती थी कि Anuj उसे रोके, लेकिन Anuj ने उसे जाने दिया। बहुत सारी चीज़ें जो आपको आने वाले टीवी सीरियल के अपडेट्स में मिलेंगी। और फिलहाल आपको क्या लगता है इस बारे में कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएगा। मिलते हैं वीडियो के साथ, स्टे ट्यून्ड, गुड बाय।